लाइफ ना हमेशा फेयर नहीं होती। सोशल मीडिया में ना हमेशा सक्सेस स्टोरीज शेयर की जाती हैं, जोश टॉक्स में हमेशा सक्सेस स्टोरीज शेयर की जाती हैं, रील्स भी उनकी होती है जो सक्सेसफुल होते हैं। लेकिन देखो, ये फैक्ट आज मैं आपको डराने के लिए नहीं बता रहा हूं, ये फैक्ट मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपकी ना एक्सपेक्टेशन सेट हो। यूपीएससी जो है सिर्फ एक एग्जाम है, it is part of life. Life तो बहुत बड़ी है, ये सिर्फ एक करियर चॉइस है कि हाँ मुझे ये एग्जाम क्लियर करना है और मुझे सिविल सर्वेंट बनना है। Man is a social animal, man isolation में जी नहीं सकता, वुमन भी। कैसे हो आप सब लोग? जबरदस्त। आप सब लोग अपनी आंखें बंद कर लो। अरे करो ना यार, मेरे को क्या देख रहे हो? <laughs> Please close your eyes. अब आप विजुलाइज कीजिए कि आपने इस एग्जाम की ना खूब मेहनत की, बहुत ज्यादा, मतलब प्री से पहले अठारह अठारह घंटे मेंस में अपना बेस्ट दिया और फाइनली आया इंटरव्यू वाला दिन। बोर्ड ने आपसे काफी सारे क्वेश्चंस पूछे, इवन एक स्पीच देने को भी कहा इंटरव्यू बोर्ड में, और आपने जबरदस्त स्पीच दी। और अब बारी आती है रिजल्ट की। अब आपका जो भी रोल नंबर है ना, कंट्रोल एफ किया और फाइनली लिस्ट में नाम है। यस! अरे अभी आंखें नहीं खोलनी, आंखें बंद रखो, ठीक है। अब फाइनली लिस्ट में नाम आ गया। आपने क्या किया, अपने पेरेंट्स के पैर छुए, वहां पे मौजूद हैं, they are very happy for you, और ऐसे ऐसे लोग आपको बधाई दे रहे हैं जो आपसे कभी मिले भी नहीं। टाइम आगे बढ़ता है, फिर एक दिन लेटर आता है आपके पास में कि आपको सिलेक्ट किया गया है और अब आपको आना है लबासना में ट्रेनिंग के लिए। लबासना में आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होती है। फिर आपके रील्स वायरल होने लगते हैं, आपके रील्स पूरे लोग, दुनिया आपके रील्स देख रही है। फिर क्या होता है, ट्रेनिंग आपकी खत्म हो जाती है। आप फील्ड में जाते हो, शुरुआत में एसडीएम वगैरह की पोस्ट पे आप काम करते हो। अब लग रहा है कि हाँ जिंदगी में यार असली मजा आ रहा है, सेल्फ वर्थ फील हो रही है। फिर शादी भी हो जाती है और उसके बाद की स्टोरी आपको पता है, चुन्नू मुन्नू सब, ठीक है। अब आंखें खोल लो, कैसा लगा? देखो ये जो अभी हमने तस्वीर डिस्कस की ना, ये बेस्ट तस्वीर थी, मतलब बेस्ट से बेस्ट जो लाइफ में हो सकता है। सब कुछ अच्छा रहा तो ये जरूर होगा। लेकिन देखो लाइफ ना हमेशा फेयर नहीं होती। सोशल मीडिया में ना हमेशा सक्सेस स्टोरीज शेयर की जाती हैं, जोश टॉक्स में हमेशा सक्सेस स्टोरीज शेयर की जाती हैं, रील्स भी उनकी होती है जो सक्सेसफुल होते हैं। हमेशा पॉजिटिव हमें सोचना चाहिए, हमेशा से हमें सिखाया गया है और ये सच भी है, हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। हमारी ना एक्सपेक्टेशंस भी सेट होनी चाहिए, हमें रियलिटीज़ का भी पता होना चाहिए। कितने लोग यूपीएससी का एग्जाम देते हैं? बारह लाख फॉर्म भरते हैं, लेकिन फाइनली कितने लोग देते हैं? छह सात लाख तो देते हैं ना। और फाइनली सिलेक्शन कितनों का होता है?
थाउजेंड के आसपास। और थाउजेंड में भी जो जिनको आईएएस मिलता है वो कम होते हैं, और जिनको आईपीएस आईआरएस मिलता है वो भी फिर से देते हैं। ये फैक्ट आज मैं आपको डराने के लिए नहीं बता रहा हूं, ये फैक्ट मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपकी ना एक्सपेक्टेशन सेट हो। तैयारी जब हम करते हैं ना, मैं आपको अपनी स्टोरी बताता हूं। पांच अटेम्प्ट्स मैंने टोटल दिए, एक बार मेरा प्री नहीं हुआ था दूसरे अटेम्प्ट में। उसके बाद बहुत बुरा लगा, मतलब ऐसे कैसे हो सकता है, प्री भी नहीं हुआ, बहुत तैयारी की थी, बहुत बुरा लगा। मतलब ना ऐसा फील हुआ कई दिनों तक तो ना इंटरेस्ट खत्म हो गया किसी चीज में, स्ट्रेस बहुत ज्यादा आ गया। मतलब ऐसा होता था कि कोई काम करते, जैसे मूवी देख रहे हैं, कुछ हंसी आना बंद हो गई, और घर वाले जब पूछते ना तैयारी कैसे चल रही है, चिढ़ होने लगती, मतलब बस करो हो जाएगा, मतलब जब होगा, ऐसा होने लग गया। कंपैरिजन, मतलब मैं करता ना करता, लेकिन लोग आके करते हैं कि भैया आपका प्री नहीं हुआ यार, आप इनका प्री हो गया, देखो इनको तो कुछ भी नहीं आता था, मतलब ऐसी कंपैरिजन चलती है। उस टाइम ना, ये आज मैं दिखाने के लिए आपको लाया, ये फोन रखा करता था बिल्कुल ही, अपने आप को ना पूरा आइसोलेट कर लिया, बिल्कुल ही आइसोलेशन में, सुबह से शाम तक बिल्कुल मोनोटोनस लाइफ। उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? मैं खुद था। मैंने अपने नंबर चेंज कर लिए, मैं खुद ही बात नहीं करता था किसी से, तो किसका फोन आएगा? वोडाफोन वालों का मैसेज आता था सिर्फ। शाम को वापस आना और किसी का फोन नहीं, कोई मैसेज नहीं, कुछ भी नहीं। दुख भी होता था, कोई फोन ही नहीं करता यार। उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? मैं खुद था। मैंने अपने नंबर चेंज कर लिए, मैं खुद ही बात नहीं करता था किसी से, तो किसका फोन आएगा? उसके बाद देखो, एक मेरा दोस्त है, अभी भी है, अभी सर्विस में है, उसने मुझे बोला कि यार चलते हैं, मतलब घूम के आते हैं कहीं। बहुत बार उसने इंसिस्ट किया, मैं क्या चलते हैं, ठीक है। तो हम गए घूमने, कहाँ पर? ऋषिकेश। हाँ, ऋषिकेश हम घूमने गए। वहां पे एक आश्रम है परमार्थ निकेतन नाम से, आ, सस्ते में सर्वाइव करना हो तो वो आश्रम बिल्कुल बढ़िया सोर्स है। तो वहां पे गए, वो आश्रम बहुत जबरदस्त है। शाम को गंगा आरती होती है और थोड़ा सा वो मतलब ऐसा मोमेंट था लाइफ में ना, स्पिरिचुअलिज्म के बारे में थोड़ा अच्छे से पता लगा क्लोजनेस के साथ में, लाइफ क्या है, मतलब कैसे अपना बेस्ट देना है, उन सब चीज़ों के बारे में पता लगा। तब मुझे एक और चीज़ रियलाइज हुई कि मैंने अभी तक ढंग से अपनी कोई हॉबी नहीं बनाई थी। आप में से कितने लोग हैं जिनको लगता है कि मेरी कोई हॉबी है ही नहीं सही मायने में? ऐसा होता है, सच में होता है। मेरी भी कोई हॉबी उस समय थी नहीं। कहने को देखो कोई पूछे तो बता देते थे हाँ इंटरनेट सर्फिंग। इंटरनेट सर्फिंग किसकी हॉबी होती है, लेकिन सही मायने में कोई हॉबी थी नहीं। लेकिन उस समय मुझे पता लगा कि मुझे ट्रैवलिंग में मज़ा आता है। वैसे कॉलेज में और स्कूल लाइफ में इधर उधर थोड़ा बहुत घूमे थे, लेकिन वो पहला टूर था जो अपनी मर्जी से जहां मर्जी रुक के, जहां जैसा लाइफ को फील किया। उसके बाद तो देखो मैंने ऑलमोस्ट पूरा इंडिया घूम लिया। तब पता लगा कि लाइफ है क्या, एक्सपोजर मिला कि हम खामखा छोटी छोटी चीज़ों के बारे में सोचते हैं।
इतना स्ट्रेस ले लेते हैं और कोई फर्क नहीं पड़ता है। घूमने से ये रियलाइज हुआ कि लाइफ कितनी बड़ी चीज है। मैंने ना उस दौरान, मतलब सेकंड अटेम्प्ट में प्री नहीं क्लियर हुआ था, तो उस दौरान ना यूपीएससी को बिल्कुल अपनी लाइफ बना लिया था कि जो कुछ है बस यही है, इससे बढ़ के और कुछ है ही नहीं। इसी वजह से वो सारा जो चीज हुआ था कि इंटरेस्ट आना बंद हो गया, वो सारी चीजें वो इसी वजह से क्रिएट हुई थी। तो एक चीज मैं आपको आज बोलना चाहता हूं कि यूपीएससी जो है सिर्फ एक एग्जाम है, it is part of life. Life तो बहुत बड़ी है, ये सिर्फ एक करियर चॉइस है कि हाँ मुझे ये एग्जाम क्लियर करना है और मुझे सिविल सर्वेंट बनना है। मेंटल हेल्थ को ना हम हल्के में ले लेते हैं कि अरे क्या ही है, हंस देंगे। जैसे सेशन स्टार्ट हुआ था लास्ट में कुछ लोग हंस भी रहे थे। देखो जिस पे बीतती है ना उसको पता लगता है। और आज जो लोग हंस रहे हैं ना कि ये मेंटल हेल्थ क्या ही है, खुल के लोग बता नहीं पाते, एक स्टिग्मा अटैच कर दिया कि हाँ यार इसको तो वो है, मतलब ये तो टेंशन लेता है बहुत ज्यादा, अरे क्यों टेंशन लेता है वो, बस ऐसे बोल दिया। जब भी आपको किसी प्रकार का स्ट्रेस आए, कोई भी दिक्कत आए ना, आप मेंटर्स तक आइए, टीचर्स तक आइए, अगर जरूरत हो तो आप काउंसलिंग का भी सहारा लीजिए। देखो नेगेटिव लोगों से ना हमेशा दूर रहो, जो आपको डीमोरलाइज करें, आपको ऐसा फील करवाएं कि आपको, आपको तो कुछ नहीं आता है, आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। कभी भी इस एग्जाम को ना अपनी लाइफ मत बनाना। आपके पास में आपकी फैमिली है, आपके दोस्त हैं, उनको बढ़िया से टाइम देना। देखो man is a social animal, man isolation में जी नहीं सकता, वुमन भी। एक साउंड स्लीप बहुत ज़्यादा जरूरी है। हमें ना लंबी लड़ाई लड़नी है, ऐसा नहीं कि एक दिन में 18 आवर्स, 19 आवर्स, 20 आवर्स पढ़ लिए और अगले दिन, उससे भी अगले दिन उठे ही नहीं। ये एक मैराथन है, slow and steady win the race. हर एक दिन एक सा नहीं होता, कुछ दिन ऐसे भी आएंगे आप ज़्यादा पढ़ोगे, कुछ दिन ऐसे भी आएंगे आप कम पढ़ोगे। और मेडिटेशन, इसकी देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, चाहे डेली 15 मिनट सुबह उठते ही आप मेडिटेशन कीजिए, लेकिन कीजिए, फोकस आपका बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा।